दिजिटल ट्रांजक्शन में भारत ने इस प्रकार से आज एक उडान दी है कि पिछले साल डिजिटल ट्रांजक्शन में भारत ने चाइना को पीछे छोड़ दिया अब दुनिया में in the entire world हाई-एस डिजिटल ट्रांजैक्शन करने वाला देश कोई होगा तो हमारा भारत देश है और मुझे याद है कि मोदी जी ने हमारे यूप आया उगरा शुरू किया था डिजिटल ट्रांजैक्शन की बात की थी तो चिदंबरम जी ने एक स्पीच लिया था और चिदंबरम बिजली हो सकती है लेकिन उनके बाषण के छे साल बात की स्थिति ऐसी है आप छोटे से छोटे दुकान में चले जाओ सब advantage वाले के पास चाय वाले के पास चले जाओ आप चाय वाला पुने में ऑटो रिक्षा चलाने वाला उसने का मैं तो सारे पेमेंट डिजिटली लेता हूँ और उसने का इससी मुझे फायदा यह हुआ पहले दिन भर में पैसे कमाता था तो जेव में पैसे रहते थे तो रात को लगता था थोड़ी शराब पी लो थोड़ा कुछ खर्च कर लो पैसे घर नहीं जाते थे अब पैसे बैंक में जाते हैं और बैंक बैलेंस ऐसा एक मैसे जाता है कि आज इतना बैंक बैलेंस बढ़ गया तो दिल को बड़ा अच्छा लगता विड्रोई नहीं करूं मैं उस पैसे को रोक रोक कर वहां पर रखो और उसमें से मेरे वर्तन इस देश में गरीब होके आम आद्मी के जीवन में डिजिटल ट्रांजैक्शन के माध्यम से मोधी जी ने लाया है यह मैं ऐसा मानता हूं कि एक नए भारत की यह संकल पनाए